नमस्कार मैं जन्मक्ता स्यूम गौतम और खवर आ रही है कि जम्मू कस्मीर के मामले पर एक बड़ा बयान आया है करन सींग का जो की माराजा हरी सींग के बेटे हैं और 1965 तक जो जम्मू कस्मीर की रियासत के सद्रे रियासत रह चुके हैं यह वही करन सींग है जो तीन दिन पहले तक कॉंग्रेस के साथ खड़े हुए थे और कह रहे थे कि यह दारा नहीं अटनी चाहिए कोई शिर्चाट नहीं होनी चाहिए लेकिन अब करन सींग ने पूरी तरीके से समर्थन कर दिया कि इन सरकारकार उन्होंने हर मुद्दे पर स दस्मीर की महिलाओं के साथ विवेद होता था उनको उनकी जो नागरिक्ता के रपने रेजिडेंस वाले सर्टिपिकेट रद्द हो जाते थे अगर वो किसी बाहर के ब्यक्ति से यानि की बारत के किसी अन्य राज्य के विवेक्ति से साधी करती थी वो भी गलत था और यह अच्छा हुआ कि अब उनको समान रूप से लेंगिक विवेद को दूर कर दिया गया है एक और बात उन्होंने समर्थन किया कि जिस तरीके से पस्चिंग पाकिस्तान से आने वाले जो सरणार्थी थे जिनकी संख्या 8-9 लाक होती है जम्रू कस्मीर के अंदर उनको अधिक अधिकारों का भी संवर्चन होगा साथी साथ करन सिंग ने का कि जो सेडूल कास्ट और सेडूल ट्राइब को वहां अधिकार नहीं थे अब वह भी मिल जाएंगे अगर मोटे तोर पर कहा जाए तो भारत सरकार ने जो दलीले दी थी उन सभी दलीलों का समर्थन कर दिया है करन सिंडे और ये कॉंग्रेस के लिए बहुत बड़ा जटका है क्योंकि इससे पहले जनार दंदुवेदी जो दिद्राजित सिंधिया बिलिन देवड़ा और रंजीता रंजन आर जैसे कई लोगों ने इसका समर्थन खुल के किया था जिसके बाद ऐसा लगने लगा था क के कॉंग्रेस दोफार हो जाएगी गुलाम नभी आजाद लेकिन अपनी पुरानी गुलामी से अभी तक बाहर नहीं आ रहे हैं और गुलाम नभी आजाद में कल जो डोवाल की तस्वीर आई थी नसे जिद्रोवाल की उसको लेकर एक बहुत ही विवादास्पद और सर्व से खाते हुए नजर आ रहे हैं वह भाड़े के ब्यक्ति हैं अब सवाल यह उठता है कि जो गुलाम नभी आजाद या मीरवाइज के साथ में जो लोग खड़े होते हैं या पीडीपी की महभूबा और उमर अबदुल्ला के साथ जो खड़े होते हों उनको कितने पैसे दि जादा माइनी रखता है क्योंकि मेरे पिता ने ही राज के बिले के लेटर पर हस्ताचर किये थे उनहीं की इच्छा थी कि जम्मु कस्मीर की जो रियासत है वह भारत के साथ मिले इसलिए जहां राज के लोगों का विकास होगा उनका कल्यान होगा मैं वहीं खड़ा नजर आँगा और मैं पूरी तरीके से इस फैसले के साथ हूं साथ ही साथ मैं बारत सरकार से भारत के लोगों से यह भी कहना चाहूंगा कि जो दो पार्टियां वहां की हैं जिनको अभी देश-द्रोई समझा जा रहा है लेकिन उनको भी थोड़ी सी महलत दे दी जाए चुकि र 24 तक के लिए को टाल दिया था करण सींग कह रहे हैं कि अब नए प्रारूप के साथ वहां पर पुरर गठन होना चाहिए विदान सभाव का जिससे जो लोग है जम्मू कस्मीर के और जो नए लोग उसमें जुड़ेंगे उन सभी का प्रतिद्व आने वाले समय में विदान होगा जो भारत का संभिदान कहता रहा है तो सीधे तोर पर हर उस बात का समर्थन कर दिया है करण सींगे जिसको अमिसाने संसद में उठाया था जिसको भारत सरकार ने मोधी सरकार ने लोगों के समझ रखा और जिसके लिए 35 ए और 370 हटाया गया तो यह बहुत बड़ी ज करण सींग भी साथ बैठे थे और उन्होंने उस समय ये कहा था कि कोई भी इस तरीके का कदम खतरनाक हो सकता है लेकिन आज यसा लगता है कि करण सींग के अंदर की जो एक अंतरात्मा है उनकी वह जाग गई है उन्हें अपने पिता के उन सपनों की याद आ गी है जिसके यह उन्होंने भारत में विले किया था इस रियासत का इसलिए आज वो अपनी सच्चाई को उन्होंने एक पतर के माध्यं से उजागर किया है जो के पूरे पेस में डिटेल तरीकÓN अन्होंने एक एक पॉंइंट पर उन्होंने अपनी दाय रखी है और उस राए का समर्थ झालते किया है जो भारत सच्वाइंब कर देंगे बारत के राजदूत को बापस भी लेंगे और उसके बाद उन्होंने कई देशों के प्रिदान मंत्रियों को या उनके जो चीफ होते हैं उनको फोन करके अपने पच्च में समर्थन मांगने की कोशिस की लेकिन हर तरफ से इम्रान खान को एक ही निरासाजनक इस्तिति का सामना करना पड़ा चाहे वो ब्रिटे इनके प्रिदान मंति की तरफ से कोई भी इस परष्ट जवाब नहीं दिया गया और नहीं वहां के प्रवक्ता ने इसको लेकर कोई बयान दिया उससे पहले इम्रान खान ने चीन के राश्ट्वदी सी जिन्पिंग को फोन किया था और उनसे यह मांग की थी कि वह पाकिस् पाकिस्तान के कभजे में हैं और चीन ने यह कहने की कोशिस की थी कि आप हमारी संप्रुप्ता और हमारी लाइन ओफ कंट्रोल के ऊपर कोई हस्तचेफ न करें जिसको लेकर 12 सरकार ने कह दिया था कि यह जो हुआ है वो हमारे अपने राज्जिव हुआ है और हमने अपने किया है हमने किसी अन्य देश के साथ कोई भी किसी तरीके का और स्थिव नहीं किया है फिर पाकिस्तान के गजिद्र पुर्द्राइं मंक्री प्रकॉत करते हैं रहे में रहे वहाए नजर बाइए है। और हमारी कोसिस यह होगी कि किसी तरीके से दोनों देशों के बीच में कोई टेंसर न बढ़े इसके बाद पाकिस्तान के प्रदानमंत्री फोन करते हैं तुर्की के राष्ट्पति को और वहां भी वो कोसिस करते हैं और तुर्की की तरब से एक बयान आता है कि भारत ने जो क से वो भारत के साथ रिष्टे भी नहीं तूड़ना चाहेगा उससे पहले मालदीव के राष्टपती ने मालदीव की तरफ से समर्थन किया गया स्री लंका ने समर्थन किया और ओपे जिसको बोलते हैं कि इसलामिक जो सयोग संग्ठन है उसकी तरफ से भी एक बयान चो आया कि वो भारत के इस कदम की निंदा करते हैं लेकिन उसी इसलामिक संग्ठन के सबसे बड़ा जो देश है यू एई उसने खुल कर कह दिया कि हम भारत के साथ हैं भारत ने जो कुछ किया है वो अपने आंतरि एक राज्ज के मामलों में किया है सम्मिधान के अंतरगत किया है और इससे किसी को कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए वहीं दूसरी तरफ जो सबी अरब के crown prince है उसे भी phone लगाया पाकिस्तान के प्रदान मंत्री ने और उसने भी कोई इसपष्ट जवाब नहीं दिया पाकिस्तान को क्योंकि सवुदी भी जानता है कि भारत के बहुत से लोग सवुदी अरेविया में काम करते हैं और उनके हिट जुड़े हुए इसलिए कोई भी देश खुलकर पाकिस्तान के साथ नहीं आ रहा है चाइना भी साथ में नहीं आया, अमिर्का भी साथ में नहीं आया और बाकी जो यूरोप के बड़े-बड़े देशे उनका तो सवाल ही नहीं उठता क्योंकि उनके साथ में भारत के जिस तरीके के कूट नितिक रिष्टे है उसके आधार पर पाकिस्तान को ये पहले से पता है कि अगर वो वहाँ फोन भी करेंगे तो वहाँ से समर्थल नहीं मिलने वाला है निश्चित तर्बर पाकिस्तान के लिए बहुत बुरी इस्तिती पैदा हो गई है और वो कंगाली के एकदम कगार पर खड़ा हुआ राष्ट है उसके बावजूद उसकी सेना उसको उक्षा रही है और वुपच्ची पार्टियां उक्षा रही है कि वो भारत के किलाब कुछ करने का हिम्मत दिखाए लेकिन हिम्मत वो दिखाएगा कहां से जिसकी जे मैं दो कौड़ी नहीं हो वो व्यक्ति कैसे लड़ाई लड़ेगा और किस मुद्धे पर लड़ाई लड़ेगा क्योंकि यूएन ने भी जिस तरीके से अभी यूएन का जो न्यायले है उसमें भी पाकिस्तान ने जाने की कोसिस की लेकिन वहां से भी उसे इस फ कीमाओं का अथ किरमन उन्होंने नहीं किया है इसलिए हमारा कोई हस्तचेफ उस मुद्धे पर नहीं हो सकता अब पाकिस्तान के प्रदानमंति को कुछ सूज नहीं रहा है कि वह करे तो क्या करे वह युद्ध की गोशना करके अपने वागी बचे हुए देश को बरवाद नहीं करना चाहता है और उसके अलाबह जिस तरीके के प्रत्रवंद लगाने की बात है तो उसमें भी जो फ्ता होता उसमें नुकसान पाकिस्तान का छ Model i नहरीं पाकिस्ताना से आने बाली चीजों पर 200 प्रत्सत की कस्टम ड्यूटी लगा रखी ती जो सीधा तोर पर उस ब्योपार को अतोर साइद करने के लिए थी तो निश्टित तोर पर इसमें भी नुक्सान पाकिस्तान का है और पाकिस्तान के लिए यहीं बहतर होगा कि वो चुप बैठ जाए और कस्मीर का जो हिस्सा उ उसको बापस कर दे और अपने आपको एक सांतिपूर देश बनाने की दिशा में काम करें जिसमें भारत भी उसकी मदद कर सकता है लेकिन अगर वो आतंकवाद को प्रेस्ट देता रहेगा संद्चन देता रहेगा तो उसके तूटने के दिन भी बहुत ज्यादा दूर नही है जै हिम जै वारत